बाउसकार वीवर्स मैं हूं अमीश दिव-गण और हम इस समым ग्राउंड जीरो पे मौजूद हैं और मेरे साथ मौजूद है केंद्रेमंत्री हर्दीब पुरी दोकि पूरा शासन प्रशासन भाड़र्तिय जोता पाटी इस समे ग्राउंड जीरो पे मौजूद है नरेंद मोधी को तीसरी बार प्रधान मंत्री बनाने के लिए और हम मौजूद हैं कृतब विपत के ऊपर ये वो पत है जिसका नाम प्रधान मंत्री मोधी ने बदला लेकिन विपक्ष ने बहुत से सवाल उठाए ये वो पत है जिस पत पराकर नरेंद मोधी ने बीते 10 सालो में इस देश में अमूल चूल परिवर्तन करा ऐसा भारतियंता पार्टी कहती है लेकिन कॉंग्रेस और इंडिया गड़ बंदन कहता है कि भारतियंता पार्टी हिंदू मुसल्मान का दाव खेल रही है पोलराइजेशन कर रही है एक सो नब्वे सीटों पर चुनाव पूरा हो चुका है बीजेपी अपना चुकी है और केंद्रिय मंत्री हरदीप पुरी जी मौझूद है लेकिन हरदीप पुरी जी ये करतव्य पत्थ वो है जिसका नाम भी बदला और नई संसत भी दिख रही है और प्रधानमंती नरेंद्र मोधी के अगवाई में आपने भी यहाँ पर काम किया क्या कहना चाहते हैं देखिए दोजार चौदा से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं आज से पचास वर्ष पहले और मैंने इसको राजपत कहते थे आज इसको करतव्य पत कहते हैं मैंने इंडियन फॉर्ण सर्विस जॉइन की थी पचास साल पहले और मैंने देखा कि दोजार चौदा से पहले क्या हुआ था और दोजार चाहुदा के बाद क्या हुआ है यह जो आप करतव्य पत शांदार देख रहे हैं नई पार्लिमेंट बिल्डिंग देख रहे हैं अ इसके आंकड़े जो हैं दस साल के वह अगर आप देखा जाए तो पिछले उन्निस सो संतालिस से लेके मिला कर वह एक तरफ हैं और यह दुसरे इसलिए विपक्ष के पास सॉलिट अचीवमंट्स जी और दिखाने के लिए नहीं है इसलिए वह जो भी हम करते हैं उस पे वह तो सवाल उठा लेते हैं और मन्च तयार है मंच तयार है तो जोरदार तालियों के साथ अबिननदन कर ये केंदियों मंतरी हर्दीप पूरी जीय सब्चा यह 시ometer का चुनाव पूरा हो गया है लेकिन यहां से स्थिति क्या दिखती है क्योंकि विपक्ष कह रहा है कि पहला दौर बहुत कमजोर गया है भारतिय इंतर पाटी का ऐसी प्रिसेप्शन बनाई जा रही है देखिए विपक्ष का कहना के पहला फेज अच्छा गया या नहीं गया वो तो पता लगेगा जब नतीजे आएंगे चार जून को चार जून को पर दो चीज़े मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि जो हमारे विरोधी दल है जो विपक्ष की अलाइंस है इंडी अलाइंस जी आप इनका प्रोग्राम देखें तो आप ये सवाल पूछिए कि मान लीजे खुदा ना करे और चार जून को जो नतीजे आते हैं उन नतीजों में निकलता है कि कॉंग्रेस पार्टी और उनके जो सहयोगी दल है इंडी अलाइंस हुआ जाते हैं तो वो क्या करना चाहेंगे दो दो इशूज में आपके सामने रखना चाहता हूं 1969 में इन्होंने गरीबी हटाने का नारा लगाया था और ये जो गरीबी हटाओ स्लोगन था इसको अगर आइनलाइस करें तो क्या था मैं तो भूल गया था 1974 में मैंने आपको बताया है मैंने फॉरंट सर्विस जॉइन की जी इन्होंने नाइंटीन सिक्स्टी थ्री नाइंटीन सेवंटी फॉर इस एरिया में कंपल्सरी डिपॉजिट स्कीम लाए थे मान लिजे हमारे जो यंग आंट्रप्रणोर्स हैं स्टूडन्स हैं इन में से कुछ कुछ फर्स टाइम वोटर्स हैं जो भी उनके पास अगर डिपॉजट है जो भी पैसा है उन्होंने का 18% इसको पान साल के लिए फिक्स डिपॉजट में रखें लेकिन एक सवाल मेरा यह है कि आपके पास कोई खटा-खट महंगाई खतम करने की स्कीम है कोई बीज़वी के बाद राहुल जी के पास है राहुल जी के स्कीम पर मैं आ रहा हूं पहले मैं आपको रियल वर्ल्ड का बता दूँ जी छह अप्रेल को राहुल जी ने एक भाशन दिया यह खटा-कट खटा-कट वहीं से आया है। उन्हें ने कहा कि जब हम सथा में आ जाएंगे तो हम X-ray करवाइंगे दुनिया भर में जो हो रहा है इंडिया मैं X-ray करवाइंगे X-ray में क्या करेंगे पता करेंगे कितनी संपत्य है लोगों के बाद और फिर कुछ करांती कारी कदम उठाएंगे क्या उठाएंगे कि अगर आपके पास वैलता उसको redistribute कर देंगे पहली बात देखिए एक inheritance tax नाम की चीज़ है जी विरासर tax वो पहले भी था जब इंदरा ज गुजर गई तो राजीव दी को उनके बच्चों को उनके grandchildren को इंदरा जी को एक लाग 73,000 डॉलर के करीब मिलना था क्यूंकि वो नहीं चाहते थे कि वो inheritance tax लगा हुआ था वो पे करना पड़े तो उन्होंने inheritance tax को ही कर दिया तो यह एक ऐसा outfit है जो अपने परिवार के नहीं आ सकते तो इस समय यह खटा-कट खटा-कट वाली मशीन लगा रहे हैं लेकिन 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 एक सवाल यह है कि अब चर्चा यह है कि वाइनट का चुनाब संपन हो गया अब राहुल गांधी आमेठी जाएंगे और स्मृति हिरानी को हराएंगे और वहां से फिर इस संसाद में आएंगे और प्रधानमंत्री बन जाएंगे ऐसा पहले तो जहां तक मुझे याद है राहुल गांधी जी अभी तो सुनिया जी और यहां से भी तो यहां आने के लिए उनको या वाइनाड या कई और से अगर एलेक्शन लड़ना चाहें वहां से जीतना पड़ेगा जहां तक मुझे लग रहा है वाइनाड में कॉंग्रेस और लेफ्ट भी लड़ रही है सीपी आई की एनी राजा लड़ ही है तो मुझे लगता वह सीट भी बीजेपी के पास जाएगी और अगर स्मृती जी के खिलाब लड़ेंगे तो महां तो उनका डिपॉजट भी फॉरफीट होगा लेकिन लेकिन एक सवाल है कि अगर सब कुछ इतना अच्छा जा रहा है तो फिर दोहजार चे का डॉक्ट ब्यास दोहजार नौ के वीडियो को डॉक्टर मनवाहन सिंह के कोट किया क्या अपको लगता है और क्या आपको लगता है जो बीजे पिया रोब लगा रही है अगर कॉंग्रेश शासन में आएगा तो और बीसी स्सेटी इसकर इसी इनका आरक्षण समाप्त कर देगा और पावर में आएगी ऑफिस में आएगी तो मेरे हिसाब से तो इंपॉसिबिलिटी है इनके पिछले बारी को 40 42 सीटें थी 52 ती ती अच्छा इस सार 40 42 याएंगी तो इसलिए मैं यह आपको यह कह रहा हूं कि यह हम ऐसी बात नहीं करें पहले हमने यह मुद्दा नहीं उठाया मैं आपको यह बताना चाहता हूं हमने बात इसलिए की क्योंकि यह हमारे जो युवा नेता है लोकप्रियर राहूल गांदी जी इन्होंने मुद्दे अठाय उससे यह मुद्दे उठे अप अभी भी युवा की परिभाशा क्या है अब मैं मेरी 72 साल उमर है मैं भी अपने मैं आपको बताना चाहता हूं डॉक्टर मनमौन सिंग ने क्या कहा था और कब कहा था और एक बार नहीं कई बार कहा था उन्होंने यह कहा था जब वह प्रधान मंत्री थे डैट यह उन्होंने कहा था यह उन्होंने कभी डिनाई नहीं किया और उसके बाद इन में से कई लोगों ने कहा कि जो ओबी सीज को कंसेशन या रेजर्वेशन जो भी आप कहें वहां से लेके उस पटिकुलर कम्यूनिटी में देने चाहिए मैं उस चीज के साथ लड़ नहीं रहा वो तो उन्हें ने कहा था उसमें भी हमें ग्यानता इसके बारे आज उसकी क्या इंप्लिकेशन है आज उसकी स्टेट्मेंट की जी मैं एक्सरे करवाऊंगा खटा-खट गरीबी कम करूंगा तो उस गरीबी कम करने के कॉंटेक्स्ट में उन्होंने का है कि अगर आपके पास से पंद्रा सो रुपए हैं तो मैं बांट दूँगा दस लोगों के बीच में तो यह हुआ है और उसमें फ प्रयास है पोलराइज करने का प्रयास है देखिए हमारी तरफ से कोई पोलराइजेशन करने का प्रयास है और ना ही हम कर रहे हैं करते यह खुद हैं जब हम उनका पॉइंट आउट करते हैं उनकी फॉल्ट लाइन में कि आपने यह कहा उस समय आकर कहते हैं यह तो बहुत सारे देखिए आप जब भी वोट डालने जाएंगे आप इस सवाल को ले चलना क्यूंकि जब भी कॉंग्रेस पार्टी किसी राज्य में चुनाव जीती है आप देखें इवीम कब इंट्रड्यूस कभी वह एवीम के बारे बात नहीं करती बर जब भी उचुनाव हारती है तो वह कहते हैं कि इवीम फॉल्टी है ना इवीम कैन इधर भी फॉल्टी और यह नहीं इडिपेंडेंट ओन के कॉंग्रेस पार्टी जीती तो इवीम ठीक हो गया देखें आज यह यह मामला जो है कई बार इस बीन टेकन जाता है सर से अपनो सवाल पूछे जी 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 किया सवाल अपका Detroit चुनाओं से पहले वह लेकिन और बटी पहले चार सो बार लेकिन जब पहला चुरणा वह रहीं उसके बाद बीचंडे पी कि तरफंसे ऐसी रल्ए type नियू जीन ऊपर्यवज्वाव जीन वी सब्सक्राइ सब्सक्राइब सब्सक्राइब ब enact पे तरफकत्राइब का था कि वुथ कohl कि सबारागा थे हैं करने। पहले प्स जब्सक्राइब करें पिछले शुनाव में सब्सक्राइब चस्राइब किस्वार्स के सुधन तरा राद सने थी będzie छुदाव… अगर उसमें 10% हमारी जाड़ा आती है तो 330 होड़ाती है 15% जाड़ाती है तो 345 होड़ाती है और हमारे जो एलाइज हैं अन्डिये के उनके 3040 भी होड़ाती हैं मैं इतने साल का हूँ तो कहते हैं आदा चार मीने रहे तो आप एक साल आगे कर लेते हो तो मतलब आएंगी 380 बोल 400 रहे हैं नहीं नहीं मैं देखे देखे जब चुनाव शुरू होता है तो एक परसेप्शन सेटिंग होती है उससे हमने का इस बार 400 पार जी होगा इसी बार 400 पार बट पहले राउंड के बाद हमने जो देखा है और आज सेकंड राउंड के बाद मुझे लगता है उसी फिगर पर ज से देती है ऐसा है ऐसी कुछ है तो बताइए यह लोग भी इस्तवाल करें उसका नहीं आपने तो अभी आपको दो वाशिंग की जरूरत ही नहीं है आप तो बिलकुल साफ दूद के धुले हो अभी तो आप पुलिटिकल लाइफ में आ रहे हो होता क्या है कि हमारे आप दूसरी पार्टी में जाने कोई बात नहीं हमारी एक कंडिशन होती है कि आप अगर भाजपा को जॉइन कर रहे हो आपका जो आपकी विचार धारा है नेशन फर्स्ट वैल्यू सिस्टम अगर उसको मीट करते बाद हैं आप यह देखिए और जो भी एडी केसे इंवेस्ट चलेंगे लेकिन जिडी अजीत पवार चीप और आपको लगता है कि वो देश बनाने के लिए तो इसाथ Pink यह सवाल पुदा राऊल गांदी क्या जिया जो बियरियो पुलिटिकल पर्स्टनिटी है अगरis आएं हमारी तरफ तो जिसने भी निर्ना लिया वो सोच समझ के लिया होगा जी जी विक्कुल आखरी आखरी राउंड है पंजाब की मैं बात करना चाहूंगा आपसे अकालियों के साथ आपका समझोता नहीं हुआ बात बंते-बंते रह गई या खेल कुछ और है आपको आप बात करें पर तेरा की तेरा में हम हैं नहीं बागवांत मान को यह पूछिए कि और मंतरी कौन अंदर और कौन जाने वाले उनको उसी की चर्चा करनी चाहिए बाकि मुझे अमीश्य आपको पता है मैं आपका एड्मार हूं जी पर आपकी प्रस्ट में मुझे लगा कि रिलीफ नहीं हुआ नहीं होने दिया नए नहीं नहीं सुनिये मैं कौन होता हूं तो एक भाजबा का कार्या करता हूं इस समय मैं मंतर्री मंदल में शामिल हूं देखिया ऐसा है 117 की एसम्बली है वहां पे हमें अकाली 23 सीट से जाधा लड़ने ही नहीं देते थे वहां प जाता हो उसके लिए घाटे का सौधा होता है इसलिए मुझे बड़ी खुशी है इस बार क्या होगा पिछली बारी हम दो लोग सवा सीट ते इस बारी कम से कम तीन गुना आएंगे और दूसरे अकालियों ने जो काम किया रेती की डखेती नशे की डखेती और किसम का करप्श मैं लोगों का नाम नहीं लेना चाहता हूं उनके साथ गंटपंदन में रहने के कारण हमारी बीच्छा भी खराब हुई इसलिए बड़ी बड़ी घुशी होई गटपंदन नहीं हुआ अकरी आकरी एक दो सवाल है और वह एक अर्विंद केजरिवाल के आप लोग पीछे क 14 में एक बड़ी अन्हाजारे जी एक बड़ी प्रोटेस्ट मूव्मेंट में भाग लिया उनuve और जब अन्वने उससमय कहाता हम शराब केख़े 惹लाप हैं राजनीतिक के खिलाफ हैं हम कोई राजनीतिक डल नहीं बनाएंगा है पर क्या किया और जो जिसके खिलाफ और क corruption का allegation कर रहे थे उनके गले मिल गए और शराब जिसके खिलाफ थे उसमें इतना बड़ा घुटाला कर दिया हमने नहीं किया यह जैसे वेस्ट बिंग ऑल में एक teacher scam हुआ 24,000 teacher जो illegally भरती हुए वहां पर किसी ने कहा था तो और कोट ने जाए गया कोट ने कहा कि इसकी जांच की जाए जी तब इडिया यहां पर नौ बार इडि ने बुलाया उनको समंज किया पर केजली वाल जी ने का मैं व्यस्त हूं मैं यहां बिजी हूं वहां बिजी हूं नौथ नाइन्थ एक्टेंट में गए फिर यह कोट आपके वन लाइन बड़े फेमस होते हैं तो हमने एक सोच आपके साथ रैपिट फायर राउंडी कर लें और हम आपके साथ चार नेताओं के नाम लेंगे और मुझे उमीज़ है कि आप एक एक लाइन में एक एक लाइन बोलनी होगी और आप बोलेंगे तो बहतर है पहला नाम जो मैं लेने जा रहा हूं वो है सुनीता केजरिवाल को डाइंग टुए स्यूम लीडर्शिप आम आदमी पार्टी ओके चलिए अब मेरा अगला अगला नाम है आपके सामने प्रियंका गांधी वाडरा कुड़ा बीन लॉंच्ट बट वस नॉट लॉंच्ट ओके अब थीसरा नाम है मेरे पास सुख्बीर सिंग बादल कुछ तो बोलना पाएगा वही इस पे ऐसा तो नहीं चलेगा और पंजाबी में बोलना पड़ेगा आपकी चुपी बहुत कुछ बता रही है बस वही मेरा रिस्पॉंस है जी चलिए आप उसमें कुछ बोलना नहीं चाहते है चलिए लास्ट इंद फाइरल नेम राहूल गांधी इस्टार्ट अप यह बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ इस मंच पे आये और इस युवा पीडी के साथ ने साथ आपने इंट्रक्ट किया औ और इनके सवालों के भी जवाब देने का प्रयास करा थैंक यू सो मच और आल दे बेस्ट आपको चुनावों के लिए थैंक यू गोड़ बेस्ट इविन जो भी बेहतर हो वो जीत करा है मैं सिरफ एक चीज कहना चाहूंगा जो मानने प्रधान मंत्री जी का दोजार संताल इस विक्षित देश का संकल्प है ते आर थे तू इनरितर आप आप डे बीशत बहुत बारत ऑच्ट बेस्ट आप बेस्ट आपको बेस्ट आव ब्लेस आपको जाए ख़ू और आपको आपको आड आपको अ झाल झाल